Hello everyone and welcome to onlyias. स्वागत है आपका 16 अगस्त के Prelim Booster News Discussion में। आज का पहला इंपॉर्टेंट आर्टिकल बात करता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, यानी आईएलओ के बारे में। आईएलओ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्था है, इससे एक बार क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ चुका है, इसलिए आपको बेसिक्स थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए कि आईएलओ क्या एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूएन की या नहीं है, इसके बेसिक कन्वेंशंस कौन-कौन से हैं, कौन से कन्वेंशंस इन्होंने अडॉप्ट किए हैं, कौन से नहीं किए हैं, ये जानना आपको पता होना चाहिए। और अगर कोई नई रिपोर्ट आती है तो वो कौन सी है ये आपको पता होना चाहिए। अब जैसे इनकी नई रिपोर्ट आई है जो है global employment trends for youth 2022, investing in transforming futures for young people, ये एक रिपोर्ट है जो इन्होंने प्रकाशित करी है, ठीक है। लेकिन आईएलओ कब स्टैब्लिश हुआ? तो 1919 में, और लीग ऑफ नेशंस के अंदर ये स्थापित हुआ था। यूएन से पहले जो ग्लोबल बॉडी थी वो थी League of Nations. League of Nations शुरू हुई थी वर्ल्ड वॉर वन के बाद ताकि वर्ल्ड वॉर टू ना हो, लेकिन लीग ऑफ नेशंस फेल हो गई थी, वर्ल्ड वॉर टू हुआ, और वर्ल्ड वॉर टू के बाद हमारा जो आज हम देखते हैं यूएन बन के सामने आया, यूनाइटेड नेशंस, और यूनाइटेड नेशंस की पहली स्पेशलाइज्ड एजेंसी भी यही बनी थी आईएलओ 1946 में। तो लेबर यूनियन का, ये लेबर ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या है? इनका काम है कि ये देखना कि दुनिया भर के जितने वर्कर हैं, जितने भी लोग हैं, उनको डिसेंट वर्क मिले। सो इनका एक फेमस एजेंडा है डिसेंट वर्क एजेंडा। तो डिसेंट वर्क एजेंडा किससे जुड़ा हुआ है? तो आईएलओ से जुड़ा हुआ है डिसेंट वर्क एजेंडा। ये एक यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जो यूएन से पहले से ही है, ये बात पता होनी चाहिए आपको। आईएलओ का बताया मैंने 1919 में स्थापित हुई है, ये लीग ऑफ नेशंस के साथ थी। तो अगर आपको कभी पूछा जाए कि ऑर्डर ऑफ थिंग्स पूछा जाता है कौन सी ऑर्गेनाइजेशन कब आई, या अगर ऐसे बोल दे आईएलओ प्रीडेट्स यूएनओ, तो वो राइट होगा, रॉन्ग नहीं होगा, ठीक है। ये जानकारी हो गई। अब आईएलओ का काम है, आईएलओ की रिपोर्ट है। इसके अलावा आईएलओ कहाँ स्थित है? स्विट्जरलैंड में। इसको 1969 में नोबेल प्राइज़ भी मिल चुका है। नोबेल प्राइज़ क्यों मिला है इसको? क्योंकि जो इन्होंने सोशल जस्टिस के एरिया में काम किया उसके लिए। और India is also member of it. और क्या इंडिया फाउंडिंग मेंबर था? नहीं था। मेजरली होता है, पर जैसे पता है इसकी डेट पहले से है, तो India was not a founding member, but India is one of those 187 member states. इसकी खास बात ये एक ट्रीपैट्रिएट यूएन एजेंसी है और केवल इकलौती ट्रीपैट्रिएट यूएन एजेंसी है। क्या होता है ट्रीपैट्रिएट का मतलब? यानी केवल सरकारें नहीं, जनरली इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जिसमें अलग अलग देशों की सरकारें होती हैं। यूएन की कोई भी संस्था है, आप जनरल असेंबली की बात कर लें, आप अगर बात कर लें यूएनएससी की, तो क्या है उसमें गवर्नमेंट बॉडीज़ होती हैं, गवर्नमेंट्स होती हैं किसी स्टेट की, कुछ में प्राइवेट एजेंसीज होती हैं। लेकिन ये इकलौती ऐसी बॉडी है जहाँ पर गवर्नमेंट्स, एम्प्लॉयर्स और वर्कर्स तीनों हैं, मतलब प्राइवेट कंपनीज भी, उनके वर्कर्स भी और गवर्नमेंट भी, तीनों स्टेक होल्डर्स हैं। India is a member of it, इसे नोबेल प्राइज भी मिला हुआ, इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स कौन कौन सी हैं? तो world of work report, world employment and social outlook trends, World social protection report, social dialogue report और ग्लोबल वेज रिपोर्ट। तो ये जो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, जो कोट्स आपको दिख रहे हैं, इन नाम्स को आप याद कर लीजिए। ऐसे क्वेश्चंस आए तो किसने इसको किया है। यहाँ पर जैसे वर्ल्ड ऑफ वर्क रिपोर्ट तो आपको लग सकता है कि चलो वर्क का रिलेटेड लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने किया होगा, एम्प्लॉयमेंट है तो यहाँ भी आपको लग सकता है, लेकिन कौन सा let's say world economic forum निकाल रही है रिपोर्ट और कौन सी आईएलओ निकाल रही है, डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए। तो मेन आइडिया जो आईएलओ का है वो ये भी है कि India को लेके क्या निकला है इस भी रिसेंटली। तो ये निकला है कि रिसेंट जो इनका नया एम्प्लॉयमेंट डेटा है उसमें यूथ एम्प्लॉयमेंट डिक्लाइन कर गई है 0.9% से, और जो स्पेसिफिकली जो बहुत ज़्यादा यंग लोग हैं 15 से 20 के, उनके बारे में और उनकी अपॉर्चुनिटी और उनकी पार्टिसिपेशन रेट एम्प्लॉयमेंट में गिर गई है। रिसेंटली इन्होंने एक और रिपोर्ट निकाली थी, monitor on world of work report, जो है मेंशन है ना, monitor of world of work report. ये जो वर्ल्ड ऑफ वर्क रिपोर्ट का मॉनिटर आया था रिसेंटली, इसमें ये पता लगा था कि अगर कोविड के पहले के मुकाबले हम कंपेयर करें, 2022 की रिपोर्ट आई थी, उसमें बताया गया था कि अगर हम कोविड से कंपेयर करें, कोविड प्री कोविड टाइम्स से, तो प्री कोविड टाइम्स के मुकाबले अभी जो वर्क आवर्स अवेलेबल हैं दुनिया भर में उसमें 3.8% की रिडक्शन हो गया है। यानी पहले जितना काम उपलब्ध था उससे 3.8% अब वर्क आवर्स कम मिल रहे हैं। इसके पीछे वजह यह है कि रशिया यूक्रेन वॉर हो गया और इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा, ये सभी कारण है। तो यानी वर्किंग आवर्स में रिडक्शन देखा गया, ये नई रिपोर्ट इनका कहती है। तो आप कह सकते हैं yes, due to pre Covid era, pre Covid era के हिसाब से हमने रिडक्शन देखा गया है वर्किंग आवर्स में। कोविड से तो ज़्यादा ही हुआ ना, कोविड में तो काम था ही नहीं। और वुमेन में स्पेसिफिकली और ज़्यादा जॉब्स उन्होंने खोई है। India में तो 12.3% women have lost their jobs. ये वर्ल्ड ऑफ वर्क रिपोर्ट का था। और अभी जो जिस रिपोर्ट की अभी हम बात कर रहे हैं वो कौन सी है, वो है global employment trends for youth. इसमें देखा गया है कि India में जो डिक्लाइन देखी गई है यूथ पार्टिसिपेशन में, वो, अ, 2021 के रिलेटिव देखी गई है, 2020 के रिलेटिव, और जबकि एडल्ट में 2% ग्रोथ देखी गई है। ऐसे कॉम्प्लेक्स जो पॉइंट्स हैं वो नहीं पूछे जाएंगे आपसे, पर मेजरली रिपोर्ट कौन पब्लिश कर रहा है ये पूछा जा सकता है। India को लेकर कुछ अगर ड्रास्टिकली डिफरेंट मिल रहा है तो वो पूछा जा सकता है। आईएलओ को लेकर एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि आईएलओ के कुछ कन्वेंशन हैं जो बड़े इंपॉर्टेंट है। एक कन्वेंशन यूपीएससी पूछ चुकी है, वो इसलिए पूछा था क्योंकि 2017 में India ने पास किया था कन्वेंशन, 2018 में क्वेश्चन आ चुके थे। तो ओवरऑल यूएन कन्वेंशन अगर आप देखें तो 8 इनके कोर कन्वेंशन हैं जिनके बेसिस पे इनका मानना है कि ये कन्वेंशन पास होंगे आपके देश में तो लेबरों की स्थिति सुधरेगी। उसमें से 6 India पास कर चुका है। India ने 2 कन्वेंशन पास नहीं किए हैं, वो है कन्वेंशन नंबर 87 और कन्वेंशन नंबर 98। कन्वेंशन 87 है freedom of association and protection of right to organise, and 98 है हमारा right to organise and collective bargaining. तो India ने कलेक्टिव बार्गेनिंग वाला 98 नंबर का जो कन्वेंशन है वो पास नहीं किया, कलेक्टिव बार्गेन वाला, और 87 भी पास नहीं किया जो बात करता है किसकी, वो बात करता है freedom of association and protection of rights to organise.
ये दो इसलिए पास नहीं किए गए कि इसके तहत इनको ये भी पावर मिल जाएगी वर्कर्स को कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करें या गवर्नमेंट सर्वेंट्स भी गवर्नमेंट के खिलाफ कदम उठा सकते हैं। इन सभी के कारण India ने दो कन्वेंशन अभी तक इनके पास नहीं किए, 87, 98। बाकी छः जो बच रहे हैं, आठ कोर कन्वेंशन, इसमें छः India पास कर चुकी है। जो छः India ने पास करे हैं वो है convention number 29, convention number 100, convention number 184। और ये जो कन्वेंशन मैं बता रहा हूँ इसका रेलेवेंस क्या है। अब से कन्वेंशन नंबर 29 है ये फोर्स लेबर के बारे में India पास कर चुका है और India के कॉन्स्टिट्यूशन में भी मेंशन है ये। फिर आ, फिर एक 105 है, ये है एबोलिशन ऑफ फोर्स लेबर, ये भी India ने पास किया है। फिर एक है 100, ये इक्वल रिन्यूमरेशन मतलब इक्वल पे का, ये भी India ने पास किया हुआ है। 111 ये है डिस्क्रिमिनेशन वर्क प्लेस में ना हो उसके लिए, ये भी India ने पास किया हुआ है। 138 मिनिमम एज, ये 2017 में India ने पास किया था, मिनिमम एज होना चाहिए वर्क, वर्क किसी को हायर करने के लिए। और एक है 182, 138 और 182 is related to child, यानी 138 मतलब मिनिमम एज होनी चाहिए और 182 मतलब कि worst form of child labour को आप बिल्कुल अबॉलिश कर देंगे। तो छः जो India ने पास किए हैं, दो पास नहीं किए, कलेक्टिव बार्गेन वाला और फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन वाला। क्यों? क्योंकि उससे जो India के लॉज हैं वो उसके कॉन्ट्रास्ट में आ रहे हैं। तो आठ कोर कौन कौन से आर्टिकल है वो हमने बात करी, उनमें से छः India पास कर चुका है, दो पास नहीं किया। बस इतना याद रखिए कौन से पास नहीं हुए हैं, आठ होते हैं, दो पास नहीं हुए हैं। जो क्वेश्चन आया था ऐसा था, ILO convention 138 and 182 are related to whom? Child labour, adaptation of agriculture practices, regulation of food prices, gender parity at work place. अगर आपको पता है आईएलओ के बारे में बेसिकली तो आपको पता लग जाएगा इन सब चीज़ों का लेना देना है नहीं। सोशल जस्टिस, वर्कर्स और उनकी राइट्स के ऊपर बात हो रही है। यहाँ पर चाइल्ड लेबर की बात थी 138, 182, इसका राइट आंसर 1 होता ए, जो यूपीएससी में 2018 में पूछा था। क्यों? क्योंकि 2017 में India ने रेटिफाई किए थे दो इसमें से कन्वेंशन, तो India कोई कन्वेंशन रेटिफाई करता है हमें पता होना चाहिए। इसके बाद बात आती है इंपॉर्टेंट जो हमारे जो दो प्रोग्राम्स जिनके बारे में आपको बताना चाहूँगा। एक है एमआईपी यानी मार्क्स इंप्रूवमेंट प्रोग्राम, जिसमें आपको एक पूरा शेड्यूल मिलता है, एक हफ्ते आप उस शेड्यूल के हिसाब से पढ़ते हैं, वीकेंड्स पे आप टेस्ट देते हैं, प्रीलिम्स के भी मेंस के भी, आपकी कॉपी इवेलुएट होती है, आपको पता लगता है क्या गलतियाँ हो रही है। प्री के भी टेस्ट आप देखते देते हैं तो आपको पता लगेगा कितना आपने अच्छा किया कितना बुरा किया है। वो टेस्ट कुछ ऐसे फ्रेम होते हैं कि आप sectional test, full test, NCERT वगैरह सब कवर हो जाता है उसके अंदर, और आपकी मेंस की जो कॉपी है वो चेक होगी हर हफ्ते। और उसके बाद आपको लगे आप कहीं स्ट्रक हो रहे हैं, आपको कुछ मदद चाहिए तो आप मेंटोरशिप भी ले सकते हैं। ये है हमारा मार्क्स इंप्रूवमेंट प्रोग्राम। और दूसरा हमारा फाउंडेशन कोर्स प्रारंभ, जो ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही लॉन्च हो चुका है। ये एमआईपी भी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों उपलब्ध है। प्रारंभ कोर्स में हमने बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सारी क्लासेस, सारा कवरेज आपके लिए उपलब्ध कराया है, चाहे प्री हो, मेंस हो, आंसर राइटिंग हो, टेस्ट हो, सब कवर कराया जाएगा इसके अंदर का। तो अगर आप चाहते हैं तो आप ये भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगला आर्टिकल जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए वो है निकारागुआ से रिलेटेड। निकारागुआ एक देश है जो कहाँ है? साउथ अमेरिका में, बिल्कुल यूएसए के नीचे है यहाँ। इसकी राजधानी है मैनागुआ, ये न्यूज़ में किस लिए है देश? न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यहाँ के जो गवर्नमेंट के कह सकते हैं रूलर एक तरह से हैं, उन्होंने यहाँ के चर्च का जो कैथोलिक चर्च है उनके जो जितने रेडियो स्टेशन है वो सब बंद कर दिए, क्योंकि उनका कहना है कि ये राज्य के खिलाफ विद्रोह पैदा कर रहे हैं। तो वहाँ पर एक विद्रोह चल रहा है, एक लड़ाई चल रही है, जिसको रोकने के लिए ये प्रोग्राम रन किया जा रहा है। तो कहाँ पर ये स्थित है? सेंट्रल अमेरिका में, होंडुरास, अल साल्वाडोर और कोस्टारिका के बीच की कंट्री है ये। ये जो दो ओशन के बीच में कौन कौन से हैं? नॉर्थ पैसिफिक और कैरेबियन सी के बीच में है। इसकी राजधानी मैनागुआ है। अभी जो विवाद है वो किसके बीच में है? इनके जो प्रेसिडेंट हैं वो और जो कैथोलिक चर्च है उनके बीच में। चर्च के कुछ रेडियो स्टेशन थे, इनका कहना है वो सरकार के खिलाफ भावना भड़का रहे हैं, इसलिए विद्रोह हो रहा है, जो राजधानी मैनागुआ के पास हो रहा है। और जो प्रेसिडेंट है इनके, उनका नाम आपको पता होना चाहिए, डेनियल ऑर्टेगा। डेनियल ऑर्टेगा नाम है, Daniel Ortega versus Catholic church, जो यहाँ की मेजरली पॉपुलेशन यहाँ की कैथोलिक है, लेफ्टिस्ट गवर्नमेंट है। इनका क्यूबा और वेनेजुएला के साथ काफ़ी अच्छा संबंध है। तो इनका कहना है कि चर्च जो है उनके खिलाफ भावनाएं भड़का रही है और चर्च हमेशा से पॉलिटिक्स का पार्ट है निकारागुआ का। हमें निकारागुआ की उतनी पॉलिटिक्स से मतलब नहीं है, क्वेश्चन आने की संभावना कम है। जो मेजर चीज़ें उसकी लोकेशन, उसका नाम, और अभी अगर विवाद बढ़ता है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा, रिसेंटली उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आगे बढ़ते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है डिजी यात्रा के बारे में। ये बताइए डिजी यात्रा किसने लॉन्च करी है? तो डिजी यात्रा क्या है? तो पहली बार डिजी यात्रा एक biometric enabled seamless travel experience के लिए बनाई गई चीज़ है, जो कि फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है, जिसके थ्रू अगर आप कोई भी एयरपोर्ट पे जा रहे हैं, आपको बार बार अपना बोर्डिंग पास दिखाना पड़ता है, चार बार आईडी चेक होते हैं, उन सबसे मुक्ति देता है। एक सीमलेस ट्रैवल एक्सपीरियंस के लिए लॉन्च किया गया है। ये दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे जो जीएमआर रन करता है, वहाँ पर इसका वर्जन पहली बार लॉन्च हुआ है। जो इंपॉर्टेंट है वो किस मिनिस्ट्री ने इसको लॉन्च किया है? तो सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने, जो इसकी कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी है under the government of India. Basic सी बात है, क्या होगा इससे, जो अलग अलग चेक पॉइंट होंगे वहाँ आपको उतनी ज़रा चेकिंग के बजाय एक आपका फेशियल रिकॉग्निशन होगा, जिसके थ्रू आपके बोर्डिंग पास से मैच करा के पहचाना जा सकेगा अच्छा आप ही वो व्यक्ति हो जा रहे हो, तो पेपरलेस आप मूव कर पाएंगे। ये डिजी यात्रा फाउंडेशन इसकी कस्टडियन होगी, जिसके अंदर आपका जो आईडी है ये वैलिडेट करेंगे कि सही आईडी है या नहीं, ताकि एयरपोर्ट जो लोकल है उसको पता हो कि कौन है आप, कैसे आप मूव कर रहे हैं। So Digi Yatra is about seamless travel. Civil aviation ministry की पहल है और दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे ये शुरू हो चुका है। ठीक है, अगला आर्टिकल है कार्नेलियल बीड्स के बारे में। आपने देखा होगा कुछ लोग हाथों में कुछ पत्थरों की एक तरह से मालाएं पहनते हैं, या एक जिसे कह सकते हैं कि ब्रेसलेट टाइप होता है पत्थरों का, और कहते हैं काफ़ी शांति प्रोवाइड करते हैं पत्थर, स्टोन्स टाइप से कुछ होते हैं। तो ऐसे बीड्स, कुछ नए कार्नेलियल बीड्स, 74 कार्नेलियल बीड्स मिले हैं किलाड़ी क्लस्टर से। किलाड़ी क्लस्टर कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। यहाँ पर कार्नेलियल बीड्स मिले। हिस्टोरिकली रोम की जो अंपायर थी रोमन शहरों में, कार्नेलियल बीड्स को बहुत ज़्यादा पवित्र माना जाता था, इवन इजिप्ट में भी। तो जो ममीज़ को जब दफनाया जाता था उनके साथ बीड्स लगाए जाते थे ताकि वो अगले दुनिया में उनको मदद करेंगे। वो India में भी माना जाता है कि कई ग्रहों की शांति के लिए इसको अलग अलग तरह के बीड्स का इस्तेमाल किया जाता है। और हमने पढ़ा है हड़प्पन टाइम में भी बीड्स वो यूज़ करते थे। तो अभी जो एक्सकेवेशन हुआ है, एक बरियल साइट है, कोंथागाई बरियल साइट। तो कहाँ पर है कोंथागाई बरियल साइट? तो तमिलनाडु में है। तमिलनाडु के किलाड़ी क्लस्टर में है ये बरियल साइट्स, जहाँ पर क्या मिला है? कार्नेलियल बीड्स मिले हैं। अर्लियर कहा जाता था केवल India और मेसोपोटामिया में ही कार्नेलियल बीड्स हुआ करते थे। मेजरली India में अगर बीड्स देखें तो वो वेस्टर्न India में होते थे, साउथ में नहीं होते थे। तो साउथ में मिला है ये तमिलनाडु में पहली बार, और इस बरियल साइट पे मिला है जो कि एक अर्न के अंदर थे। इसका मतलब कि इनका भी ट्रेड रिलेशन था महाराष्ट्र गुजरात के साथ, और ऑब्वियसली उनका संबंध तो पहले ही हमें पता है कि मेसोपोटामिया और रोमन एम्पायर के साथ रहा था, क्योंकि बीड्स बड़े इंपॉर्टेंट वहाँ माने जाते थे और मेजरली India और मेसोपोटामिया से ही आते थे। मेसोपोटामिया आज का इराक जिसे हम कहते हैं। यह कार्नेल बीड्स के बारे में कहाँ पर एक्सकेवेशन हुआ है? तो ये एक्सकेवेशन हुआ तमिलनाडु में। जगह का नाम कौन सा है? किलाड़ी क्लस्टर में। जगह का नाम है कोथागाई बरियल साइट पर। ये एक्सकेवेशन यहाँ पे चल रहे हैं, राइट। कार्नेलियल बीड्स की बात हो गई, क्या इसकी रेलेवेंस है अलग अलग जगहों पर हमने वो जान लिया। अगला आर्टिकल बात करता है सीएसआर यानी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। तो देखिए, कोई कंपनी जितना प्रॉफिट्स कमाती है, गवर्नमेंट का कहना है कि उसमें से कुछ प्रतिशत दो परसेंट पिछले तीन साल का जो नेट प्रॉफिट है वो आपको निवेश करना चाहिए समाज में। तो वो किस तरह से करेंगे, वो फ्रीडम होती है कंपनीज के पास। तो वो India ने ये स्पेसिफिकली ये कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड बनाया था ताकि जो जो कंपनी है वो लोगों को फ़ायदा पहुंचा सके, चाहे आप एजुकेशन में करें, चाहे मीडिया में करें, चाहे किसी भी तरह से आप कर सकते हैं, वाटर सैनिटेशन में कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट। तो कोल कंपनी जो है वो मेजरली सीएसआर को यूज़ करती है अपनी आसपास कोल माइन के इलाकों में लोगों का भला करने के लिए, जहां उनको टारगेट भी करना चाहिए। तो सीएसआर कब आया, कैसा कॉन्सेप्ट है ये? सीएसआर एक बहुत ही एथिकल कॉन्सेप्ट है, एथिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो सीएसआर India में 2013 में लॉन्च हुआ था under section 135 of companies act, जिसके तहत दो परसेंट का जो उनका एवरेज नेट प्रॉफिट है पिछले तीन साल का, वो उनको सीएसआर इनिशिएटिव्स में लगाना होता है। ये वो कंपनी डिसाइड करती है कहाँ लगाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट है जहाँ हम एक ट्रिपल बॉटम लाइन अप्रोच कहते हैं, जहाँ पर आप Environment, इकोनॉमी और सोशल इंपेरेटिव्स तीनों पर काम करते हैं। यानी तीनों क्षेत्र में एक समन्वय बैठाने की ज़रूरत है, क्योंकि किसी अगर आपने सोशल, इकोनॉमिक और Environment में बैलेंस नहीं बनाया तो कोई भी कंपनी सक्सेसफुल हो ही नहीं सकती। वो या तो यहाँ की Environment खराब हो जाएगी जहाँ आप ऑपरेट कर रहे हो, या Society में अनरेस्ट फैल जाएगा। तो कुछ एजुकेशन वहाँ होना चाहिए ताकि वहाँ भी लोग आपका सामान खरीद सकें। कुछ इकोनॉमिक पावर होगी तभी तो कोई आपका सामान खरीदेगा, कंपनी खोलने से कंपनी चलने लगेगी। तो उन सभी एरियाज़ को कैटर करने के लिए एक प्रोग्राम था सीएसआर इनिशिएटिव, जो कि eco efficiency, responsible sourcing, scale stakeholder management, labour standards, gender balance, human rights, सबके ऊपर काम करता है ताकि इस तरह से कंपनियां और सोशली रिस्पॉन्सिबल हो सके। कुछ ऐसा ही India ने कोशिश करी है सीएसआर के बाद इसको साइंटिफिक एरिया में भी अडॉप्ट करने की, जहां साइंटिफिक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एसएसआर शुरू किया गया है। इसके लिए गवर्नमेंट ने एक गाइडलाइंस दी है जिसके थ्रू लेट्स से जो ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं, जो ऐसे साइंटिस्ट हैं जो इस एरिया में काम कर रहे हैं, वो अपने साइंटिफिक नॉलेज का इस्तेमाल वॉलंटरी बेसिस पे कर सकते हैं, कैसे आ, समाज की और, और को विज्ञान की ओर ले जाने में, कैसे साइंस एंड टेक का इकोसिस्टम और समाज की ज़रूरतों के हिसाब से आप कर सकते हैं, क्या साइंस एंड टेक का इस्तेमाल होकर हम सैनिटेशन और वेस्ट मैनेजमेंट को बेहतर कर सकते हैं, क्या साइंस का इस्तेमाल करके हम जो लोग सुन नहीं सकते उनकी, उनके लिए कोई ऐसा संसाधन बना सके, कोई ऐसी मशीन बना सके जो सस्ती और उनकी हेल्प कर पाए। इस तरह के काम होंगे अंडर साइंटिफिक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो इसमें अगर आप कोई साइंटिस्ट है, कोई कंपनी है जो साइंटिफिक एरिया में काम कर रही है, वो ऐसा कुछ काम करती है तो उसका वेटेज दिया जाएगा उनके एसएसआर एक्टिविटीज़ को जब उनको असेस किया जाएगा, चाहे वो नॉलेज वर्कर हो या साइंटिफिक वर्कर हो या साइंटिस्ट हो, ताकि जो इंस्टीट्यूशंस हैं और जो साइंटिस्ट हैं वो इंसेंटिवाइज हो पाए। अच्छा, हम ये काम करेंगे, हमें वेटेज मिलेगा, तो हम हो सकता है इसका बाद में इस्तेमाल करें टैक्स रिबेट्स देने में या इस तरह के कंपनी को फ़ायदा पहुँचाने में। तो वो चीज़ें हैं जिसके उठाया हुआ कदम है साइंटिफिक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिसके लिए गाइडलाइंस अब लॉन्च की जा की, की गई है। ठीक है, तो अब देखते हैं इन आर्टिकल्स में आपको कितना याद है, कितना सही सही आप आंसर कर पा रहे हैं। ILO is not a specialized agency of the UN. Nicaragua is northernmost country in Africa. DigiYatra is a biometric enabled seamless travel experience based on facial recognition technology. CSR encourages companies to spend 2% of their average net profit in previous 10 years on CSR activities. ये देखिए साल भी आपको याद रखना चाहिए, 10 साल की बात थी या 2 साल की बात थी या 3 साल की बात थी। तो बेसिक से क्वेश्चन आई होप आपने सारे सही किए होंगे। और आज के लिए इतना ही। अगर आप चाहें तो हमारा TELEGRAM Channel ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको इसकी PDF और बहुत सारा कंटेंट मिलता है। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much and keep on watching OnlyIAS.